दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग HTML के अंदर लिस्ट किस तरह से क्रिएट करते हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे और इसके लिए मुझे आना होगा VS कोड में। तो मैं VS कोड में आ गया हूं और यहाँ पर मैं एक HTML फाइल क्रिएट कर लेता हूं, टॉपिक सेवन डॉट HTML। ओके, अब यहाँ पर हम अपना स्टार्टर कोड ले आते हैं। तो स्टार्टर कोड आ चुका है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ HTML list. ओके, अब सबसे पहले हम बात करेंगे unordered list के बारे में। तो unordered list क्रिएट करने के लिए यूएल टैग का यूज किया जाता है। तो यूएल टैग स्टार्ट करेंगे और यूएल टैग को क्लोज करेंगे। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर यूएल लिखा और इसके बाद यहाँ पर मैंने टैब प्रेस किया। ठीक है, अब यहाँ पर एक एंटर मारेंगे। अब इसके अंदर हम अपने लिस्ट आइटम डिफाइन करेंगे। लिस्ट आइटम डिफाइन करने के लिए एल आई टैग का यूज किया जाता है। एल आई टैग को स्टार्ट करेंगे, एल आई टैग को क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ स्टेप वन, ठीक है, मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ, control C control V. Okay, step two, step three और यहाँ पर स्टेप फोर। ओके, अब इस फाइल को हम ब्राउज़र में ओपन कर लेते हैं। सो यहाँ पर मैं ओपन करूँगा टॉपिक सेवन वाला फाइल, तो ओपन विद गूगल क्रोम। सो अब अगर हम यहाँ पर देखें तो हमारा unordered list आ चुका है, step one, step two, step three, step four, और हर एक आइटम से पहले यहाँ पर आपको एक बुलेट का आइकन भी दिखेगा। ओके, सो नेक्स्ट अब बात करते हैं ordered list के बारे में। तो ordered list क्रिएट करने के लिए ओ एल टैग का यूज करते हैं। Ordered list, O L tag start किया, ओ एल टैग को क्लोज किया, फिर लिस्ट आइटम। अब यहाँ पर मैं फिर से कुछ स्टेप्स लिख देता हूँ, step one, step two, step three, step four. Okay, इसे मैं सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद अब जब मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमारा ordered list आ चुका है। अब unordered list में और ordered list में डिफरेंस क्या होता है कि ordered list में हमें सीरियल नंबर भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये सीरियल नंबर ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाते हैं। यहाँ पर मैं इसे कॉपी करके पेस्ट करता हूँ, फाइल सेव करता हूँ और अगर यहाँ पर मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमारा अगला लिस्ट आइटम आ जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर हमें सीरियल नंबर भी देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर हम एक और लिस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। सो इसे हम कहते हैं description list. So description list create करने के लिए हम यूज़ करते हैं D L tag. Okay, D L tag के अंदर यूज़ करते हैं डी टी टैग, ठीक है, टर्म डिफाइन करने के लिए। अब यहाँ टर्म में मैं लिख देता हूँ एक बुक का नाम एटॉमिक हैबिट्स और इसके नीचे हम देते हैं डी डी टैग, ठीक है, डिस्क्रिप्शन देने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ, this is a good book to read. Okay, so इसे मैंने सेव कर लिया फाइल को। अब यहाँ पर जब मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमारी description list भी अब आ चुकी है, जो कि कुछ हमें इस तरह से देखने को मिलेगी। अब अगर हमें इसे रिपीट करना है तो हम क्या करेंगे, इसे कॉपी करेंगे, पेस्ट कर देंगे और अगर हम यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर हमारा ये दूसरा लिस्ट आ जाएगा, description list. ओके, तो यहाँ पर हम लोगों ने unordered list क्रिएट कर ली, ordered list भी क्रिएट कर ली और इसके बाद यहाँ पर description list भी क्रिएट कर ली। अब ordered list में हम इस बुलेट आइकन को भी चेंज कर सकते हैं सीएसएस की मदद से। तो क्या कर सकते हैं, यूएल टैग के अंदर जाएंगे, यहाँ पर स्टाइल टैग का यूज करेंगे, सॉरी स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे लिस्ट स्टाइल टाइप। ठीक है, तो यहाँ पर हमें कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे जैसे कि सर्किल। तो अब अगर यहाँ पर मैं सर्किल सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, और सेव करूँगा फाइल को और यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमारा जो ये आइकन है ये चेंज हो चुका है। ठीक है, ये सर्किल के फॉर्म में आएगा। अब यहाँ पर मैं इसे चेंज करके लिख देता हूँ स्क्वायर। ठीक है, और सेव करता हूँ फाइल। और अब अगर मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर हमें बुलेट स्क्वायर के फॉर्म में देखने को मिलेगा। ठीक है, और बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, तो बाय डिफ़ॉल्ट होता है डिस्क। ओके, तो अब अगर हम यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर हमें डिस्क के फॉर्म में बुलेट्स देखने को मिलेंगी। तो अब मैं इसे हटा देता हूँ और अब बात करते हैं ordered list के बारे में। तो अभी अगर हम लोगों ने देखा तो ordered list में यहाँ पर वन टू थ्री फोर फाइव। तो अगर हम इस नंबरिंग को चेंज करना चाहते हैं, हम चाहते हैं यहाँ पर ए आ जाए, बी आ जाए, सी आ जाए, डी आ जाए, ठीक है, अल्फ़ाबेट्स आ जाए, तो यहाँ पर हम टाइप यूज़ करते हैं। ठीक है, टाइप एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं और टाइप एट्रीब्यूट में यहाँ पर मान लो अगर मैंने कैपिटल ए दे दिया और यहाँ पर जब मैं रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पर सीरियल नंबर हमें अल्फ़ाबेटिकली देखने को मिलेंगे, A B C D E. इसे हम स्मॉल में भी कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पर हमारे अल्फ़ाबेट्स स्मॉल कैरेक्टर्स में आ जाएंगे और यहाँ पर हम रोमन नंबर भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, कैपिटल I मैंने दे दिया तो यहाँ पर सीरियल नंबर हमारा रोमन नंबर्स में आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर ये इतने ऑप्शंस होते हैं जिनका हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम वन दे देंगे तो ये डिफ़ॉल्ट सीरियल नंबर आ जाएंगे। ठीक है, तो अब मैं इसे हटा देता हूँ। ओके, सो I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि सीरियल नंबर हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आप लोगों को unordered list, ordered list और description list के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी के लिए bye, thanks and take care.